Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप लोग ठीक ठाक होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए एक नया DIY जिसे हम बनाएंगे पुरानी डेनिम पैंट की मदद से। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम क्रॉस लाइन से इसे कट कर लेते हैं। अब हम जो इसका बॉटम पार्ट है उसे ले लेंगे फ्रेंड्स, उसके हमें दोनों हिस्से ले लेने हैं। और फ्रेंड्स, हम इसकी एक साइड से जो इस, इसमें सिलाई की है उसे हम उन निकाल देंगे सिलाई को और इसे बिल्कुल सीधा कर लेंगे। तो देखिए, अब मैंने इसकी स्टिचिंग खोल दी है और ये इस तरह से दिख रहा है। इसी तरह से हम दूसरा जो इसका हिस्सा है उसे भी कर लेंगे। देखिए, सबसे पहले हम इस तरह से इसे बिछा लेंगे। अब हम इसका मेजरमेंट ले लेंगे। अब हम लेंगे मेजरमेंट। सबसे पहले मैं इसे कपड़े को सीधा कर रही हूँ because ये, अ, थोड़ा टेढ़ा है। और अब हम मेजरमेंट ले लेंगे। थ्री इंच मैं यहाँ से ले रही हूँ, फिर मैं यहाँ से इसकी डेप्थ लूँगी सेवन इंच। इसके बाद हम यहाँ से भी इसे सीधा कर लेंगे। अब हम लेंगे बॉटम का नाप और मैंने ये सेवन इंचेस रखा है, वन इंच सीम अलाउंस का और सिक्स इंच मैंने इसका बॉटम रखा। अब हम इसे सीधा कर लेंगे। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। कटिंग हमें सेम एज करनी है जैसे हमने निशान लगाए हैं। तो देखिए, ये हमारा फ्रंट हमने कट कर लिया। तो चलिए अब हम बैक पार्ट को भी ड्राफ्ट कर लेते हैं। इसकी नेक की विड्थ मैंने टू इंच ली है। डेप्थ हम सेम रखेंगे सेवन इंच। बस्ट राउंड भी हम सेम रखेंगे। अब हम यहाँ से आर्म होल की शेप दे देंगे। सेम एज हम बॉटम ले लेंगे सेवन इंच जैसे हमने पहले लिया था। अब हम और अब हम इसे भी मिला लेंगे। अब हम कटिंग कर लेंगे। तो देखिए, इसी तरह से हमारे दोनों जो पार्ट्स हैं वो रेडी हो गए हैं। देखिए, अब इस तरह से लेते हुए हमें इसे डबल फोल्ड करते हुए यहाँ से स्टिच लगा देनी है। हमें इस तरह से यहाँ से स्टिच लगा देनी है। उसी तरह से हम, आ, जो हमारे आर्म होल्स है उस पर भी इसी तरह से डबल फोल्ड लेते हुए, आ, स्टिचिंग कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इस तरह से इसे स्टिच कर लिया है। अब हम इस साइड से भी स्टिच कर लेंगे। दोनों साइड्स हमें इस तरह से स्टिच करनी है, इस साइड से भी और इस साइड से भी हम इसे। अब हम इसके बॉटम में लेस ऐड कर रहे हैं, आप नहीं भी करना चाहो तो ना भी। तो चलिए अब हम इसमें लेस ऐड कर लेंगे। हम लेस को पहले रॉन्ग साइड रखते हुए ऐड करेंगे और इसे राउंड में स्टिच करते जाएंगे।
देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस तरह से ले, लेस को ऐड कर लिया है। अब हम इस तरह से इसे मोड़ते हुए इसके ऊपर स्टिच लगाते जाएँगे। लेस हमारी अच्छी तरह से लग गई है। अब हम फ्रेंड्स इस पर स्ट्रिप जॉइंट करेंगे। स्ट्रिप जॉइंट करने के लिए हम इस तरह से अपना बैक साइड लेंगे सबसे पहले, और बैक साइड में दो मैंने इस तरह की स्ट्रिप्स ली है जिसे मैंने 12 इंच लंबा रखा है और इसकी चौड़ाई टू इंच है। फ्रेंड्स, आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा फ्रेंड्स। इस तरह से क्रॉस करते हुए हम इसको रख लेंगे और इसके ऊपर सिलाई कर लेंगे फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड, मैंने इसे यहाँ से स्टिच कर लिया है। एक्स्ट्रा थ्रेड आपको कट कर लेने हैं और हमने सेम आगे फ्रंट वाले साइड से भी इसे स्टिच कर लिया है, क्योंकि मेरे पास बटन अवेलेबल नहीं है, आप मार्केट से ले सकते हो। तो मैंने स्टिच कर लिया है और हम चाहे तो इसमें जो हम शर्ट में बटन यूज़ करते हैं वो भी लगा सकते हैं, पर मुझे इसे यहाँ से स्टिच करना था तो मैंने ऐसे ही किया है। मैं इसमें पॉकेट ऐड करना भूल गई थी और अब मैं इसमें पॉकेट ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो पहले भी पॉकेट ऐड कर सकते हो अगर आपको करना है। पॉकेट ऐड करने के लिए मेरे पास बचा हुआ कपड़ा था जो मैंने लिया है और मैंने इस तरह से इसे कट कर लिया है। आप अपने हिसाब से पॉकेट ले सकते हो, आपको जितनी बड़ी या छोटी चाहिए। मैं इसे यहाँ से ट्रिम कर लूँगी because ये बराबर नहीं है और सेम एज हम नीचे से भी इसे ट्रिम कर लेंगे साइड से। अब हमने इसमें लेस ऐड कर ली है। लेस ऐड करना मैंने पहले भी बताया है। अब हम इसे डंगरी के ऊपर रख देंगे और हमें ध्यान देना है, जब हम इस तरह से पॉकेट लगाते हैं तो हमें जो बैक पार्ट है उसको साइड में करके ही पॉकेट लगानी है और बार-बार हमें सिलाई करते हुए भी इसका ध्यान रखना है। अब हम बीडेड पिन की हेल्प से इसे स्क्वायर कर लेंगे और इसमें हम सिलाई लगा तो देखिए ये हमारा ड्रेस बनके रेडी हो गया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलिएगा और मैं आगे भी आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे वीडियोज़ लेके आऊँगी।